Bollywood में प्रान एक ऐसे एक्टर थे जिनका सभी कला कारों के साथ एक आच्छा सम्मन था 60's में उन्हेंने किषुरकुमारजे के साथ काफी फिल्में की थी और प्रान साथ किषुरकुमारजे को बहुत चाहते थे किशुर कुमार जी के गीत उने बहुत ही अच्छे लगते थे उन दोनोंने बहुत सरे फिल्मों में काम किया जीसे हाफ टिकीठ हो आशा हो, मनमोजी हो, साधोहार सैतान हो, पहली जलक और जालसास ऐसे बहुत सारे फिल्में थी इसमें किशुर कुमार और प्रान सामने मिलके काम किया था और ज्यादातर फिल्में हिट रहे और प्रान साब को किशुर कुमार का अंदाग बहुत पसंद आता था जिस तरह से किशुर कुमार जी का way of conduction था वो प्रान जी को बहुत अच्छा लगता थे फिल्म के set पे वे सब हस्ते हस्ते ही shooting करते थे अगर कोई short series भी हो तो भी किशुर दा प्रान साब को बहुत हसाते थे इन दोनों में बहुत अच्छा bonding था और किशुर कुमार जी ने प्रान साब के लिए भी कुछ गित गाये थे और वो गित काफी hit हो चुके थे इन में से एक गित था आके सीधी लगी दिल पे जैसे कट रिया एक गित फिल्म हाप टिकेट से है आप सभी को मालूम है कि हाप टिकेट के सभी गाने hit थे तो हाप टिकेट फिल्म का संगीत निर्देशन किया था सलिल चौदरी साब ने आके सीधी लगी दिल पे जैसे कट रिया एक सौंग किशुरकुमार और प्रान पे चितरित होने वाला था किशुरकुमार ने इस गीत में लेडिस का रोल किया था मेल का रोल प्रान कर रहे थे आके सीधी लगे इस गाने के लिए किशुरकुमार जी प्रान के लिए गाने वाले थे और जो किशुरकुमार जो भुमिका कर रहे थे फिमिल की उसके लिए लतामंगेशकर जी गाने वाले थी मगर कुछ कारण वश लतामंगेशकर जी गाना नहीं गा सकी ऐसा भी कहा जाता है कि दतामंगेशकर जी को किशुर कुमार जी के लिए एज अ प्लेवेक सिंगर फिमेल वाइस में गाना थोड़ा अनीजी लग रहा था इसलिए ओ जान मुझके प्रैक्टिसेशन में नहीं आ रही थी किशुर कुमार जी मतातामंगेशकर जी के बहुत रिस्पेट करते थी उन्होंने बाद में सलील चौदरी साब को रिक्वेश्ट की क्या ये दोनों पार्ग वोग आ सकते हैं पहले तो सलील चौदरी साब को लगा कि किशुर कुमार जी मजा कर रहे हैं तो किशुर कुमा जाएं कहा कि वो उनको गाना गाके सुना सकते हैं और किशुरदा ने एक गाना गाना चल किया जैसे किशुरदा ने गाना गाना चल किया तो वहाँ पे जो जितने भी लोग बेठे थे सब लोग देखते रहे गएं किशुर कुमार फिमेल वाइस इतना अच पुरी हुई और जीस दिन गाना ये रेकॉर्ड घूना था उसी दिन इजो गाना था चांद क्राइब है तुम आगे का घौशुर कुमार और लता मंगिश्कर जी इन्हों ने गाना रेकॉड किया और बाद में लतामंगेशकर ने भी स्टूडियो में बैठके ए गाना सुना जैसे ही इस गानी के रेकोर्डिंग शुरू हुई तो लतामंगेशकर एकदम चोक गई जो रेकोर्डिश था वो भी एकदम चोक गया और जैसे गाना शुरू हो गया तो एक गाना लतामंगेशकर जी ने बहुत एंजोई किया, वहाँ प्रांच साब भी थे, उनको भी एक गाना बहुत अच्छा लगा, और पूरे रेकॉर्डिंग की समय लतामंगेशकर जी हस्ती रही, और उसी वक्त उनके मन में खयाल आया, ये तो आदमी जीनियस है, ये प्रांच साब ही गा रहे हैं, यही तो किशर कुमार साब की खासियत थी, में उन्होंने गीद गाया है, तो किशर कुमार एक ऐसा कर सकते हैं, ये तो बहुत ही कमाल की बात है, ये सिर्फ और सिर्फ किशर नहीं कर सकते हैं, ओ लेडिस का भी पार्ट गा रहे थे, और इमिजेटली ओ जेंड्स का पार्ट भी गा रहे थे, तो स्विच करना फिमेल मेल और मेल टू फिमेल ये इतना आसान नहीं था, ये सब देखके सलीन चौदिरी साब बहुत चक्कित हो जब आके सिधी लगे दिल पे कटरिया ये गाना जब रिलिज हुआ, सब लोग हक्का बक्का हो गए और वो सोचते रहे गए कि किशर कुमार जी ने ये गाना इतना अच्छा कैसा गाया होगा, किशर कुमार जी एक रियल जीनियस थे और जिस तरह से किशर कुमार जी ने एक्टिंग किये है और जिस तरह से उन्हें ने गाया है ये सिर्फ एंड सिर्फ किशर कुमार ही कर सकते हैं, आप ये गाना फिर देखे किस प्रकार से किशर कुमार न आते थे और खुद लतामागेशकर को भी एक गीत बहुत पसंद था तो आप सोच सकते हैं कि किश्वर कुमार कितने टैलेंटर थे और किस प्रकार से नए नए प्रयोग हमेशा वो करते रहते थे तो दोस्तो मुझे हिजाज़त दीजिए फिर में लेके आओंगा कुछ नए क से आपके लिए अगर आपने ये चानल सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सस्क्राइब करें तो फिर मिलेंगे जय हिंग जय भारत झाल